कि हव् u कि विक्ली अनाल्सिस में इस वीक में आपको ट्रेडिंग दे कम हैं मंडे को आपको फर्स्ट्था आपने बंद रहेगा सेकंड एक हमें होली के लिए बंद रहेगा और सेकेड आप में नहीं को भी माक्त रहेगा गुट फ्राइड इपनाक्र आपको ये 1.5 डे यहां पे आपको कम होते हो दिखाई पड़ रहे हैं, उसके साथ में जो आपको 3.5 डे मिल रहे हैं, उस बेस में हम देखेंगे क्या sentiment बनते हो दिखाई पड़ रहे हैं, पिछले जो 4.5 बीक से continue एक rally चलती हुई जा रही थी, उसको finally break लगता हुआ करना होता है, नए हैं like, comment, subscribe करेंगे और bell icon दबाद लीजिए, इससे notification मिलती रहे, टेलिगराम चैनल से आपजूर सकते हैं, इसमें हम अपने views को देता रहता हूँ, सीधे आगे हैं friends, चार्ड पे, चार्ड गी condition को अगर हम देखते हैं, जो current में situation बनती हुई दिखाई पड देखते हैं, तो continue ये जो rally downtrend में चलता हुआ जा रहा था, इसको March मन्त में break लगा है, और break लगनी के साथ में जो फरवरी का low था और March का भी high जो बनाया हुआ, दोनों के बीच में लबक 10,000 points का difference है, ये important यहां बना हुआ, 10,000 points का इसमें यहां पर difference देखने को मिला है, और overall अगर आब individual एक मन्त की trading के लिए देखते हैं, तो इस November मत में हमें काफी अच्छी opportunity मिली है, higher side के लिए और lower side दोनों side में अच्छे move मिलते हुआ दिखाए पड़ा है, तो current situation friends जो भी बनती हुआ दिखाए पड़ाई, यहां पर अभी जो हां पर market close किया है, 74,700 के आसपास, इसके बाद में हमारे लिए जो 73,500, 74,000, 3,000 एक हमारे लिए important support यहां पर बनता हुआ दिखाए पड़ेगा, 74,000, 73,700, उसके बाद में ही further is my next move के लिए आपको देखना होगा, जो भी मंतली time frame में दिखता हुआ दिखाए पड़ा, higher side में इसके लिए 75,000 as it is resistance बना हो, उसके weekly analysis में अगर यहां पर देखते हो options तो एक आप सिर्फ learning purpose के लिए देखिए, earning automatic और time के साथ हो जानीगी, यह मैं आपके शाहर लगता शेयर कर रहा हूँ, यह जो candle बनी है और यहां पर यह जो zone बनता हो दिखाए पड़ रहा है, अगर इन दोनों zone को आप देखते हो तो इस इंपक्त बनता हो दिखाए पड़ा, तो उसका भी यहां पर असर आपको देखने को मिला, finally एक बहुत अच्छे लेबल के साथ में react करके यह higher side में निकलने की कोशिज कर रहा है, अगर इस zone पर यह continue trade करता है, जैसा हमने पहले भी देखा था, 76,000 से लेके 77,000 के बीच मे जो छोटी candle बनती हो दिखाए पड़ रही, 1000 से 1500 पॉइंट की बहुत important है, further इसको range decide करने के लिए, तो अभी यहां पर थोड़ी सी weakness फिल हाल के लिए बनी हुई है, जो situation बनती हो दिखाए पड़ रही है, हमारे लिए जो weekly sentiments आगर आप देख रहे हैं, तो regular way से जो हमारे maximum touch point बिलते हो दिखाए पड़ रहे है, 73,700, 600 इसके आसपास बनते हो दिखाए पड़ रहे है, यह हमारे लिए important है, उसकी बाद में most important और इस month का strong break करने वाले level है, वो है 73,000 का level, यह important यहां बना हुआ है, weekly sentiments में, further अगर यहां से उपर निकलने कोशिश करता है, condition बेस मैं इस व मिलते हैं, जैसे अगर आप investing करना चाह रहे हैं, तो आप इसको top और bottom पकड़ना होगा, लेकिन अगर आप trading करना चाह रहे हैं, तो आपको condition बेस जाना होगा, तो उस कारण से अगर आप यहां पर देखेंगे, तो condition जैसे जिस दिन की बनती ही, मैं आपके शेयर करता रहता ह यहां पर जो condition बनी है, अगर यह 76,000 के उपर close करता तो हमें एक positive hope के साथ जा सकते थे, बट अभी इसकी closing नीचे हुई है, और एक अच्छे supply zone से इसने react किया है, finally, जो candle बनती भी दिखाई थोड़ी weak candle बनती भी दिखाई पड़ी है, अगर डेली time frame में अगर आप देखते ह तो last week की वीडियो अगर आपने देखा हूं, मैंने यहां पर चोटी चोटी candle बनाने के लिए बोला था कि आपके लिए ऐसे zone कुछ देखने को मिल सकते हैं, उसके बाद में next इस zone पर चोटी चोटी candle बनाता हूं, ब्रेक करेगा, तब हमें अच्छे move देखने को बना है, इस वज़ से dollar index में उतनी ही तेजी देखने को मिल रही है, और इधार उतनी ही थड़ीची मंदी देखने को मिल रही है, फाइनली अगर यहां पर condition अगर आप दूसरी देखने कोशित करते हैं, तो जो 74,247 का level है, पहला इसके लिए support का काम करेगा, जो हम पहले ही last classes में देख हैं, वो क्यों हो था मैंने आलरेड़ी आपको last week के में explain किया है, ज्यादा explain करने के चक्र में आपको वीडियो लंबी हो जाती है, तो यहां पर आप देखोगे उसके बाद में 73,600, 700 यह label रहेंगे, उसके बाद में 73,000 important support label के लिए यहां काम करने वाला है, यह condition आपको watch करन connection में किसी भी बड़े जून को cut नहीं कर सकता है, एदर higher side और lower side is depend on condition and situation कहां से हो जा रहा है, कितने उपर तक पहुंच चुका है, क्या उसमें condition बनती ही दिखाए पड़ा है, वो सारी condition अगर आप देखते हैं, तो यहां भी एक अच्छे जून से rate कर रहा है, finally छोटी छोट और उसके बाद में 76,000 रोकने के लिए बैठे हुए हैं, अब यहां पर फोर आउर setup में अब देखने के कोसिस करते हैं, तो फोर आउर condition जो बनी हुई देखने को मिल रही है, एक अच्छा down move आने के बाद में market रुका है, बहुत अच्छा shine है रुकने का, उसके बाद में कर reverse साथ भी प्लान करता है, तो हमें बहुत छोटे quantity के साथ में trading प्लान करना है, जिससे हमें losses कम से कम हो, और आप या मैं कोई भी trading करता है, तो पूरे move capture कर पाना easy नहीं होता है, तो इस वज़ए से अगर आपको जहाँ पे condition देखे, minimum of push stop loss देखे, आप वहाँ से trade करिए, बनता हुआ, जो as for my भी बनता हुआ दिखाए पढ़ रहा है, जो previous day का high है, अगर उसको आप देखते है, 75,335 है, आप 350 ले ले लिजिए आपे, या 400 max लेजिए, अब उससे उपर निकल जाता है, फिर भी आप गर condition बने हुए है, तो कहीं ना कहीं आपके साथ अभी problem है, थ देखने को मिलता है हमें, और कौन सा जोन अच्छा important work करता है, अगर उसकी भी से में आपको जान करीजिए, आप लोग कमेंट्स मैंने बोला था, तो आप लोग ने कमेंट्स तो ना किया नहीं है, जिब तक आप लोग कमेंट्स एक level तक नहीं आ जाते हैं, तब तक उसकी 6,000 important resistance level है, पहला resistance 75,500 है, हो सकता है, इसको easy basis break करते हैं, लेकिन 76,000 के उपर निकलने के बाद में closing करना start करता है, और finally weekly closing हो जाती है, उसके बाद ही में next move देखने को मिलेगा, और यहां पर breakout level है, बहुत अच्छा बना हुआ है, इसको आप sustain करना चाहिए, या फिर रुखना के लिए ready रहेगा, finally आपके साथ जो भी detail है, मैं share करता रहूँगा, लेकिन इस week में हमें छोटी candles के साथ में, जो importance label है, वो हमें watch करने है, सबसे पहले 75,000 अकर break होता है, चार गंटी की trading हो जाती है, बहुत जाता momentum नहीं रहता है, तो हम एक higher side के लिए दे सकते हैं, छोटा stop loss होना चाहिए, तभी हम इंट्रे का बलान करें, otherwise हमें आपको देखना पड़ेगा किस तरह से situation बनती हुँ दिखाए पड़ रही, बड़े stop loss के साथ में जाएंगे, तो हम भी problem हो जाती है, thank you friends, मिलते हैं next video में, एक हमें इस week में trading days कम है, तो एक range में, market के साथ में 73,600 important support label क के साथ में 76,000 important resistance label है, यह हमारे के लिए 2 important zone निकल के आते हो दिखाए पड़ रहे हैं, मलते हैं friends, निक प्रेड़ू में, happy trading and happy learning